हे गाईज आज मैं आप सबके लिए लेके आ रही हूँ वर्ल्ड फेमस रेसिपी जी हां ये अब वर्ल्ड वाइड बहुत ही जादा फेमस हो गया है अपने देश के अलावा विदेशों में भी इसको बहुत जादा पसंद किया जा रहा है और सबको बहुत अच्छा लगता ह भी बहुत असान है जी हां आपने देखा हो और देखके पहचान गया होऊंगे ये है लिटी पार घर knit फो कारड़े भी घर पे बनाना थोरा जोड़ा सब झाल मूश्किल लगता है लेकिन यह सिरा लगता है मेरी वीडियो को देख़े बहुत घर बहुत आसान तरीके से step by step मैंने बताया है और मैंने इसको बनाने के लिए मैं खुद नहीं बना रही हूँ जो इसके professional है ना मैंने उसको बुलाया है जो professionally इसको बनाते है ना लिटी चोका वो बहुत बढ़िया बनाते हैं और वो किस तरह से बनाते हैं मैं उनसे ही आपको दिखाऊंगी और और यह आटा जो लगाने का है ना यह खुब अच्छे से आटा लगाए जितना अच्छा आटा लगेगा ना आपका जो लिटी है वो उतना ही बढ़िया बनता है और next जो important step होता है वो होता है इसको भरने का सत्तू तो हम सब भर लेते हैं सत्तू जो होता है चने का जो आट कर सकते हैं भूना हुआ होता है वो होता है बहुत आसारी से सत्तू मिल जाता है और यहां पर देखिए भरने का एक तरीका होता है अगर आप अच्छे सा जैसे हम रोटियों में भरते हैं उस तरह से आप भरेंगे ना तो लिटी नहीं बरेगा यहां पर मैंने बिल्कुल ध अच्छे से बढ़ते हैं जितना अधिक डालेंगे ना उतना ही अच्छा लगता है खुब अच्छे से डाल देते हैं और तसली से इसको बिल्कुल बिल्कुल नहीं फटेगा अगर आपके पस तंदूर है तो आप तंदूर में इसको सेख लिजे और जाजातर लोगों के प प्राइ करने के लिए बताऊंगे यहां पर देखिए एक बड़ और दिखा दे रही हूं किस तरह से बढ़ते हैं और यह जो सत्तू का मसाला बनाया है इसमें बिल्कुल ही कम चीज़े डाली है बहुत ही साधा मसाला बना है यहां पर सत्तू डाला है नमक और निम्बू का रज डालते हैं अमचूर पाउडर अगर है तो वो डाल दीजिए और इसमें कलॉंजी डालते हैं आजवाइन डालते हैं और बिल्कुल हलका सा पानी बिल्कुल ना मात्र का समझे सरसो का तेल डालते हैं और इसका एक बढ़िया सा मसाला रेडी कर देते हैं और लिट्टी क यहां पर नमक डाल दिया, सरसो का कच्छा तेल डाल देंगे और अंटी ने यहां पर भरता है, बहुत सिंपल और बहुत थिलजीज, इतना कम मसारा जो मैंने बताएं, अगर डालेंगे तो इसका जो अपना टेस्ट है वह बाहर निकल गयाता है, और यहां पर बन रही है बिल ग्रेड का बनता है, बहुत ही बढ़िया, यहां पर मैं पीज दे रही हूँ, आंटी सब कुछ काट दे रही है और मैं इसको पीज दे रही हूँ, बहुत ही बढ़िया कलर आया है, यह चटनी बहुत ही सिंपल है और यह लिटी के साथ बहुत अच्छी लगती है, लिटी के करती थी तो मैं इसी तरह से चटनी बनाती थी तो मैंने का चिरो ठीक है मैंने यहां पी देखिए आप क्या करना है सारा लिटी भड़ गया आप इसको क्या करेंगे छानना शुरू करेंगे कढ़ाई में तेल डाल दिया है और एक एक करके जितना इसमें जाएगा ना मुझे कढ़ाई उतनी बड़ी नहीं है छोटी है तो इसमें चार लिटी चला जाएगा तेल थोड़ा मुझे कम लग रहा था तो तेल डाल दिया है बीच में भी डाल सकते सा कुछ नहीं है और आँच को थोड़ा सा तेज कर देंगे और जब तेल थोड़ा गड़म हो जाएगा त यहाँ पर देखिए और घर में जब आप बनाएंगे तो जितना मर्जी उतना खा सकते हैं जैसे बाजार से लेके आते हैं हम भी लेके आते हैं तो दो लिटी जो होती है वो आती है तकरीमन पचास रुपे की तो मन भी नहीं भरता है और घर में बनाया तो जितना मर्जी ख बहुत अच्छी होती है जिसे इसमें प्यास बगर कुछ भी नहीं है तो इसको आप एक दो दिन तक खाई सकते हो दो-तीन दिन अराम से चल जाता है तो सफर के लिए भी है बिल्कुल आइडियर है और यहां पर हम तो नाश्ते के लिए बना रहे हैं तो बहुत यह देखिये अराम से इसको तसल्ली से आप इसको सेखिये, यहां पर देखिए एक बैच निकल गया है, एक दम मस्त, इतना ज्यादा गड़म है कि मैं इसको छू नहीं पार रही हूं, यह तो मैं इसको तोड के आपको दिखाती, और पहली थाली जो है वो मैं लगा ले रही हूं, यहां प बहुत जादा बना 20 इली इम पतलब लिटी में यहां पे घर में बनाया है, और मैदा जो लिया था तकरीबन आदा केजी के आसपास कर लिया था, तो यही लगा लिजे आप, कि आदा केजी मैदा में 20 इलीटी बना है, और सत्तु है, आपके उपर है, अगर आप थोड़ा- जादा डालेंगे ना, तो जादा सत्तु लगेगा, मुझे तो जादा भड़ा हुआ सत्तु अच्छा लगता है, मतलब दो या एक में ही पेट भर जाएगा, बहुत ही बढ़िया, तो एक बार आप भी इसको ट्राइ किजेगा, मैंने बहुत ही आसान तरीके से आपको बिल लगता है, यह देखिए, यह तो इतना गरम है कि मैं छू नहीं पा रही हूँ, इसको मैं तोड़ के दिखाती हूँ, अंदर से बहुत ही बढ़िया निकलता है, और अंदर तक इसको कम आच में सिखेंगे ना, तो बिल्कुल अंदर तक यह सिख जाती है, तो लिटी चोखा बनाना बिल्कुल मुश्किल नहीं है, और यह बिहार का लिटी चोखा बहुत ही फेमस है, तो पहले भी लोग खाया करते थे लेकिन अब तो कुछ बहुत ही जादा फेमस हो गया, हर जगह यह लिटी चोखा आप साधी ब्याह में चले जाएए, कहीं पाटे शाटी में चले है चटनी, चोखा और लिटी, आप चाहें तो इसके साथ एक चटनी और बना सकते हैं, वो भी इसके साथ बहुत जादा अच्छी लगती है, लासन की और लाल मिर्ची दोनों को पीज लीजिए और नमक और सरसोका तेल मिला लेजिए, वो चटनी बिना बहुत अच्छी तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को जादा से जादा लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में, अपने फैमली मेंबर्स में इसको शेयर कीजिए, जिनको नहीं आता है, उनके तक पहुंचाईए, तो मिलते हैं फिर एकने विडियो में थैंक्स पूर वच्चिं